हेई फ्रेंट्स, वेलकम्टो एग्जाम पाटने चानल, मेरा नाम प्रवीन है और आज अपर पढ़ने वाले मैपिंग, यह है कॉन्फर्मल मैपिंग का सेकेंड पार्ट, तो भी मैपिंग में कुश्चिन किस टाइप किया आते हैं, जो आपके सामने हैं, फिर्स कुश्चिन उपन जेड़ प्लस वन, यूजिंग इस इक्विश्चिन, उसका सॉल्ट करेंगा मेथड कैसा है, डबलू इक्वल्स टू, अपके जो अलग टम्टो उनको साथ में, तो यहां पर क्या आगया, डबलू जेड मैनस जेड़ इक्वल्स टू, माइनस टू, माइनस टू, माइ नकाला, तो कै कै मिला, Zados, W-1 इक्वल्स टू, माइनस टू, माइनस टू, मैंने यहां पर क्या को क्या क्या कया, माइनस टू, मैंने z के मैपिंग में तो z equals क्या हो गया minus of w plus 1 upon w minus 1 equals to अब मैं पर क्या करूँगा यहाँ भी मेरा minus है इस minus को अटाने के लिए मैंने क्या किया denominator में से minus मैंने comma निकाला तो क्या मिल गया 1 minus w तो यह minus minus cancel w से print किसे में change हो गया मेरा z equals to 1 plus w upon 1 minus w so your first step is what अगर आपको w में given है उसको z में change करना है अगर z में आपको given है तो उसको w में change करना है now after that your step number second is what let z equals to what x plus iy यह आपका form होता है w के शुच्च क्या होता है u plus iv तो z के लिए का equation है x plus iy w के equation है u plus iv इन दोनों को उठा के आपको इस equation में put कर देना तो z के replace में क्या जाएगा x plus iy 1 plus w क्या जाएगा u plus iv u plus iv तो यहाँ पर में रहा गया x plus iy equals to 1 plus u plus iv 1 minus u plus iv अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो आपका x plus iv अब इसको solve करने के लिए मैंने क्या conjugate लिया और इसको हम बोल सकते है rationalize यानि क्या minus sign है इसको हम change करेंगे और उपर निचे multiply कर देंगे numerator में भी और denominator में भी तो क्या आगया देखो plus plus sign आगया और आपका जो denominator है वो उपर निचे multiply हो गया अब इस पार्ट को और इस पार्ट को मिल जाएगा 1 minus u minus iv 1 minus u plus iv यानि इसको सब्वोज अगर हम assume करें a minus v a plus v that is a square minus b square तो यह आगया 1 minus u square minus iv square अब इनको numerator बाट में solve करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा 1 minus u square plus iv plus u iv plus iv minus u iv minus v square अब आपका जो plus और यह minus होगया cancel नीचे क्या आगया 1 minus u square plus अब यह minus था अब मेरे square को लोगा तो क्या मिलेगा i square v square और i square की बेली कितने होती है minus 1 तो यह minus 1 और यह minus होगया plus v square आया समझ मैं अब नियुमेटर पार्ट क्या बचा 1 minus u square minus v square plus 2 IV यह IV क्या होगया 2 IV होगया ठेक है after that denominator आपका as it is आगया अब मैं क्या करूँगा अब अगर आप यहाँ में notice करोगे यह होगा आपका real part यह होगा आपका i वाले पार्ट क्या imaginary part यानि क्या करूँगा इस तरहीं से मैं क्या separate कर दूँगा तो क्या मिलेगा यह होगा 1-u square minus v square upon denominator plus i 2v upon denominator ठेक है now equating real part and imaginary part यानि x के ले टम क्या जाएगा यह equals to this part y equals to this part तो आपको next step में क्या मिलेगा next step में आपका answer मिलेगा x equals to 1 minus u square minus v square upon denominator y equals to 2v upon 1 minus u square 1 minus u the whole square plus v square now put the value of x and y in given condition that is y equal to x so y के value क्या यह equal to x यह part तो आपका denominator same है तो cancel हो गया क्या बचा 2v equals to 1 minus u square minus v square तो आपका यह पूरा equation क्या मिलेगा मुझे 2v क्या करूँगा इस पूरे part को उठा के इस side में shift कर दूँगा तो यह minus minus हो गया plus यह plus 1 हो गया minus 1 तो क्या मिला u square plus v square plus 2v minus 1 equal to 0 which is equation of what circle तो यह क्या हो गया मेरा पूरा plane बनोगी जो हमने देखे थे confirmant यानि आपको क्या right half plane और left part lower और अपर वाले जो किसे से उसके अंदर उसमें देखेंगे ठीक है तो आपको show that करना है इसके अंदर एक आथा question आपको find करने का second आथा आथा आपको prove that और उसको बोलेंगे क्या होता है उसका हम देखेंगे किसके उसको लिखना है तो condition क्या आपका w को चुक्त क्या होता है u plus i v अगर उसके मैं mod निकालूंगा तो मुझे answer क्या मिलेगा under root u square plus v square यह आपको याद रखना है ठीक है तो मेरा equation क्या w का z minus upon z minus b upon z plus b cross multiply किया तो क्या मिला w z plus w b equals to z minus b now z वाल एटम साथ में और b वाल एटम साथ में तो w z minus z और यह होगा minus b minus w b z common निकाला क्या मिला w minus 1 equals to minus b common निकाला तो अंदर क्या बचा 1 plus w now z equals क्या हो जाएगा minus b 1 plus w minus of 1 minus w अब इसमें से मैंने क्या क्या minus common निकाला यहां क्या 1 minus w now z equals to क्या हो गया मेरा z equals to b plus b into 1 plus w upon 1 minus w अब आपका equation किसमें था w में किसमें चेंज हुआ z में चेंज हो गया अब मैं क्या करूँगा z equals to x plus i y put करूँगा w equals to u plus i v put कर दूँगा ठीक है तो क्या मिलके है मुझे x plus i v equals to b into 1 plus u plus i v upon 1 minus u minus w यह होगा मेरा कैसे bracket open करने के बाद अब अगर आप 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 notice करोगे आप तो यहाँ पे आपका यह यू पार्ट है पूरा यह आपका v part है यानि यह real part अब मेरा यह पूरा पार्ट इससे multiply होगा और denominator वाला इससे multiply होगा तो यह मुझे मिलका b है आपका मैंने कहा क्या बाहर रखा 1 plus u होगा एक बार इस पूरे से multiply plus i v multiply होगा इस पूरे से multiply denominator क्या हो जाएगा a minus b a plus b that is a square minus b square formula 1 minus u है 1 minus u the whole square minus है यह plus है यह आगया minus but i square i into i क्या होगया i square तो i square का value कितना होता है minus 1 तो वो minus और यह minus होगया plus v square समझा आपको now x plus iv इसको bracket open के दो क्या मिला होगे 1 minus u square plus iv plus u iv plus iv minus u iv minus v square divide by आपका denominator now b into अब यहां पर आपका क्या होगया iv iv होगया 2 iv u iv और minus u iv होगया cancel क्या बचा minus v square denominator as it is now अब मैंने क्या किया image-dari और real मैंने अलग-अलग लिखा तो कैसे v square के साथ में आगया क्योंकि v आपका क्या है real part है क्योंकि compare करूँगा equating real part and imaginary part यानि इस part को लिखेंगे हम क्या x equals to this part y equals to i upon 2 iv upon denominator ठीक है तो मुझे equation क्या मिलेगी तो मुझे equation मिलेगी x equals to b into 1 minus u square minus v square upon 1 minus u square 1 minus u the whole square plus v square comma y equals to क्या मिल गया अब मेरा b पूरा multiple हो रहा था यहां पर मेरा b में multiply होगा इसमें y में तो 2 by upon 1 minus u the whole square plus v square यह मिलेगा मुझे क्या x और y now given condition is what equation of right half of z plane that is x अपका हो जाएगा x greater than 0 ठीक है तो x is what यह part है greater than 0 तो अब यह यहा multiply क्या 0 से यह divide था यहां के multiply हुआ 0 से तो cancer मिला 0 क्या बचा b into 1 minus u square minus v square now b यहां multiply है यहां पर क्या बचा 0 upon b that is what answer simple 0 क्या बचा 1 minus u square minus v square greater than 0 अब मैंने क्या minus u square minus v square मैंने यह shift किया तो क्या बचा y greater than u square plus v square अब अगर मैं यह sign change करूँगा तो मेरा यह बचा तो क्या मिल जाएगा मुझे u square plus v square less than 1 that is अब मेरा अगर 1 का मैं root लूँगा तो क्या मिलेगा root 1 इसको root के तो क्या मिल गया u square plus v square तो अब यह part क्या होता आपका mod of w less than 1 this is the final answer आया सबज़ में तो आपको तो इस तरह किसा आपको equation अगर condition given है right half of z plane और अगर आपको किसी और condition में given है आपको कोई plane दिया हुआ है तो आपको इस तरह किसा mapping के question solve करना है तो thank you so much वीडियो दिखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like करो comment करो subscribe कर दो और अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो subscribe कर दीजिए क्योंकि आपके बहुत सारे वीडियो से जो available होने वाले और आपको notes चाहिए तो description में आपको link मिल जाएगी वहाँ से आप download कर सकते हो it's a free of cost thank you so much have a nice day